ओल्राइट तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे मोटो रूला की तरफ से इंडिया में लॉंच होने वाले नए फ्लिप स्मार्टफोन के बारे में यस मोटो की तरफ से मोटो रेजर 50 सिरीज बहुत जल्दी इंडिया में लॉंच होने वाली है प्रॉबेबली जून के महीने में ही ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में देखने को मिल जाएंगे दो स्मार्टफोन रहेंगे लेकिन आज की वीडियो में हम बात करेंगे वैनिला वैरेंट के बारे में मतलब मोटो रेजर 50 के बारे में तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और चैनल पर अगर आप नए है चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और गाइस अगर ऐसे ही content में आपका interest है तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना बात करते हैं फोन के बारे में start करते हैं फोन के build quality and design से build quality अच्छी यहाँ पर आपको मिलेगी plastic construction यहाँ पर आपको मिलेगा लेकिन aluminium का frame यहाँ पर रहेगा और जो hinge हैं वहाँ पर आपको stainless steel का construction देखने को मिलेगा तो build quality आपको अच्छी मिलने वाली है dual camera तो आपको मिली रहा है तो overall build quality and design के मामले में बढ़िया phone रहने वाला है बात करेंगे display के बारे में तो cover display जैसा मैंने आपको बोला इस बार बड़ा देखने को मिलने वाला है 3.6 inches का cover display यहाँ पर आपको मिलेगा जहाँ पर आपको full ND plus का resolution मिलेगा पी OLED पैनल दिया जाएगा 120 Hz के refresh rate के साथ में यह काफी अच्छी बात है और inner display के अगर बात करें तो 6.9 inches का inner display आपको मिलेगा जहाँ पर भी आपको full ND plus का resolution मिलेगा पी OLED पैनल यहाँ पर भी आपको मिलेगा and 120 Hz का आपको refresh rate मिलेगा brightness wise भी display बढ़िया रहने वाला है तो मेरी इसाथ से display quality आपको बढ़िया मिलेगी specially जो front में display बढ़ा कर दिया गया है यह काफी अच्छी बात करी गई है तो overall display wise phone बढ़िया रहने वाला है बात करेंगे performance के बारे में तो इस phone के अंदर आपको मिलेगा Mediatek Dimensity 7300X processor यह जो processor है Mediatek की तरफ से recently launch किया गया है decent performance आपको निकाल की देता है इस processor के उपर एक dedicated video में ने already बना करके रखा हुआ है अगर आप देखना चाहते हैं उपर आई बटन में लिंक दरा हूँ जा करके जरूर से चेक आउट करना छोटी छोटी details हमने वहाँ पर cover करी है कि इस processor के अंदर आपको actual में क्या माल मसाला मिलता है processor decent है brief में अगर बात करें 4 nanometer पर बना हुआ है energy efficient रहेगा heating आईशू कम देगा 2.5 gigaards की peak lock speed पर 4A78 वाले आपको course मिलते है तो D2D की performance आपको अच्छी मिल जाती है multitasking बढ़िया हो जाएगी gaming भी आप decent ली कर पाएगे साथी साथ LPDDR5 रहे में आपको मिलेगा UFS 3.1 का storage मिलेगा overall performance wise phone decent रहने वाला है price segment की सबसे बहुत अच्छी performance तो आपको नहीं मिलेगी दो camera's पीछे की तरफ है 4K वीडियो आप record कर पाएगे 30 fps पर and selfie camera की अगर बात करें तो 32 megapixel का यापर आपको selfie camera मिलेगा and selfie camera से भी आप 4K वीडियो रिकॉर्ड कर पाएगे 30 fps पर overall camera setup की बात करें camera setup आपको बड़िया मिलने वाला है camera में आपको शिकायत नहीं आईगी बात करेंगे बैटरी के बारे में तो छोटी बैटरी यापर आपको मिलने वाली है 3950 mh की बैटरी यापर आपको मिलेगी तो बैटरी का साइस थोड़ा सा छोटा है 33 watt की charging को phone support करेंगा 33 watt का charger आपको box के अंदर मिलेगा चार्ज करने के लिए टाइट सी अलाप उट मिलेगा 3.5 mm jack ओविसली यहापर आपको नहीं दिया जाएगा security privacy and sensors की अगर बात करें तो side mounted fingerprint scanner आपको मिलने वाला है और साथ ही साथ यहापर आपको shooter पोटर इदर उदर के सारे sensors देखने के लिए मिलेगे साथ ही में AI की capabilities भी आपको बर-बर के मिल जाती है plus bloat wires and ads भी आपको देखने को नहीं मिलता है तो software का experience आपको बहुत ही अच्छा रहने वाला है साथ ही साथ यहापर आपको updates भी अच्छे खासे मिलेंगे 3 साल के Android updates, 4 साल के security updates तो update wise भी phone बढ़िया रने वाला है software में हमको शिकायत बिल्कुल नहीं आएगी बात करेंगे speakers के बारे में dual stereo speakers यहापर आपको मिलेंगे audio quality बढ़िया रने वाली है tuning अच्छी रहेंगी, loudness आपको अच्छी मिलेंगी and display quality अच्छी दी गई है तो multi-media experience भी phone का अच्छा रहेगा यह काफी अच्छी बात है and card slot की अगर बात करेंगे तो card slot यहापर आपको नहीं मिलेगा overall अगर specification देखे जाए तो specifications अच्छे है and last year से ठीव ठाक अपग्रेट से यहापर आपको देखने को मिल जाते है especially जो front display बड़ा किया गया है उससे यह जो phone है थोड़ा सा और classy लगेगा and थोड़ा सा और premium लगेगा variants की अगर बात करें तो यह जो smartphone है इंडिया में start होगा 8GB plus 256GB से 8 plus 256, 12 plus 256 and 12 plus 512 तीन variants में phone launch किया जा सकता है base variant का price somewhere around 45,000 रहेगा मेरे इसाब से 45,000 के price point पर एक decent smartphone रहेगा especially अगर आपकी priority है flip phone लेना तो यह smartphone definitely इसका आपको wait करना चाहिए अगर flip phone आपकी priority नहीं है तो फिर बाइसाब specification वैसे आपको नहीं मिलते है जैसे दूसरे smartphones में मिलते है so yes यह जो smartphone है बहुत ही specific audience के लिए है जिनकी priority है flip या fold phone लेना जिनको थोड़ा सा अलग दिखने वाला phone लेना है उनके लिए यह smartphone बना हुआ है लेकिन performance oriented लोगों के लिए यह smartphone नहीं बना हुआ तो आप मैं वो comment करके बताना भाई कि आपकी क्या बिचार है इस phone के बारे में चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया गाई तो please make sure कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें bell notification icon को प्रेस करें all one option जरूर से select करें ताकि हमारे future videos के notification पहुँचे है आपको तुरंट से this is Yash signing off bye bye